हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? मैं अच्छी हूँ। और फ्रेंड कैसे हैं आप लोग? और स्वागत है आप सबका मेरे चैनल मधु के ब्लॉग में। तो फ्रेंड्स आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ रात का जो है रूटीन। तो रात में किस तरीके से हम लोग किस तरीके से मतलब जैसे सुबह से लेके शाम तक का रूटीन होता है, उसी प्रकार से रात का रूटीन भी रहता है। बस वही सुबह से लेके रात तक का ही बस ये किया होता है कि हाउस वाइफ के लिए घर में खाना बनाना, ये करना, सफाई करना, कपड़े धोना, ये सब का सब लगा रहता है। तो इस टाइम हो रखी है रात, रात के मेरे ख्याल से सवा आठ, आठ, साढ़े आठ का टाइम हो रहा है। और आज कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या बनाएं। दिन में तो हम लोग इस तरीके से चावल वगैरह बना लेते हैं या कोई चीज़ बना लेते हैं, तो रात को भी चावल वगैरह भी ठंडे ही होते हैं। फिर इस वजह से जो है मैंने कहा कि चलो आज ऐसा करते हैं कि थोड़ा सी दही रखी हुई है, आज आलू वाले जो है दही वाले आलू बना लेते हैं, तो थोड़ा सा चेंज भी हो जाएगा और जो है जाए मतलब आ, सही भी हो जाएगा। तो बस ज़्यादा नहीं बना रही थी सब्ज़ी, तो मैंने कहा कि जो अभी ख़त्म हो जाए उतनी बना लेते हैं, आ, क्योंकि फिर सब्ज़ी ना दूसरे टाइम खाने को मन करता नहीं है। सर्दियां हैं आजकल, गरम गरम चीज़ खाने को ही मन करता है। और फिर जो है एक बार सब्ज़ी को खा लो तो उस सब्ज़ी को दोबारा खाने की इच्छा नहीं होती है। तो मैंने काट लिए हैं आलू और उसमें डाल दिए दो तीन हरी मिर्च कर रही हैं और वहाँ रख दिया है कुकर में तेल गरम करने। तो फ्रेंड्स बस ऐसे ही रहता है हम लोगों का। और ये थोड़ा सा दही रखा हुआ था तो मैंने कहा चलो इसको सारा तो नहीं रखूँगी क्योंकि खट्टा फिर हो जाएगा, फिर सही नहीं है, तो बचा लूँगी थोड़ा सा। तो मैंने ग्लास में से, क्योंकि ग्लास में जमाई थी आराम से, कभी आजकल थोड़ा देर से जमती है दही, तो ये काट दिए हैं आलू, ये रखा है दही। देखूँगी इतना दही डालूँगी क्योंकि मैंने बचा लिया है गिलास में, तो अगर जितना ज़रूरत पड़ेगी उतना ही डालूँगी। और ये भी शाम के टाइम दूध लिया था ना, तो दूध गर्म भी कर लिया है। और यहाँ हमारे कुकर में जो है तेल भी गर्म हो गया, तो अब इधर इसको साइड में कर दिया दूध को कि जिससे कि कोई छींट वीट ना पड़े इसमें। तो अब डालती हूँ मैं इसमें जीरा। हाँ, तो इसमें रख दिया है मैंने अब जीरा, और जीरे को अच्छे से वो कर लूँगी, भून लूँगी अच्छे को, क्योंकि जीरा जो भुना हुआ ना हो तो अच्छा नहीं लगता। और मैं जो जीरा पता नहीं क्यों अच्छा लगता है सब्जियों वगैरह में, बहुत ही अच्छा लगता है। तो हमेशा मेरी सब्जियों में जीरे की मात्रा ज़्यादा ही रहती है। और आजकल तो मैं अजवाइन डालने भी लगी हूँ क्योंकि हर सब्ज़ी में ज़्यादातर मेरी अजवाइन रहती है। तो इसमें मैंने डाल दी है दो तीन मिर्च। तो मिर्च थोड़ा सा ये ऐसी मिर्चों का ना थोड़ा काट के बनाओ या ऐसे रख के बनाओ तो इनका कुछ टेस्ट अलग अलग ही होता है और लगते हैं अच्छे। तो इसमें डाल दिए मैंने आलू और बस इसको अच्छे से मतलब कर दूँगी, मैश कर दूँगी। और उसके बाद इसमें जो है मसाले वगैरह डाल देती हूँ। बस यही रहता है बहुत बहुत ही मतलब जल्दी सब बनने वाली सब्ज़ी और सबसे बढ़िया टेस्ट इसका होता है। तो बस इसमें डाल दी थी मैंने थोड़ी सी दही, क्योंकि आलू कम है और सब्ज़ी भी मैं कम ही बना रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा सब्ज़ी का फिर वही में फंडा होता है कि हाँ फिर दूसरे टाइम खाओ तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो बस ये देखिए इसमें मैंने कर दी है दही मैस और इसे अच्छे से चला लेती हूँ कि जिससे ना मतलब दही फटे नहीं। और फिर अच्छे से इसको बनाने के बाद फिर डालूँगी इसमें नमक, मिर्च, हल्दी, जो भी डालना है आप लोगों को अपनी अपने टेस्ट के अनुसार, बहुत ही अच्छा रहता है। और आजकल हम दही डायरेक्ट खाते हैं तो प्रॉब्लम करता है, लेकिन अगर हम सब्ज़ी वगैरह में डाल लेते हैं या किसी चीज़ में डाल लेते हैं तो बहुत ही टेस्ट इसका गजब का हो जाता है। तो मैंने इसमें डाल दी है मिर्च, हल्दी और ये डाल दिया है नमक, है ना। तो अपने अपने स्वाद के अकॉर्डिंग ही हर चीज़ डलती है। तो देखिए इसका जायका मतलब इसका जो रंग है वो कितना सुंदर हो चुका है। और यही इसका जो अगर हम इस तरीके से दही डालते हैं ना तो इसका रंग कहीं भी मतलब वो नहीं होता, मतलब एजिटिक ऐसे ही रहता है। तो बस इसमें डाल दूँगी मैं थोड़ा सा गरम मसाला और देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये। और इसमें डाल दूँगी अपने हिसाब से पानी, क्योंकि ज़्यादा ज़्यादा पतला ये अच्छा नहीं होता, गाढ़ा गाढ़ा सा सही रहता है, जैसे आलू दम का टेस्ट आता है उस तरीके का टेस्ट इसमें आता है। तो इसमें डाल दिया मैंने थोड़ा सा, मतलब यह है कि आलू पक जाए, मतलब थोड़ी सी गड़बड़ी सी सब्ज़ी रहे, एकदम ऐसा ना हो कि पतली सी हो जाए तो फिर अच्छी नहीं लगती। बस तो मैंने इसमें डाल दिया क्योंकि आलू अच्छे से पकेंगे इसमें। फिर आलू जो है ना थोड़े से मैंने मोटे भी इसलिए काटे हैं क्योंकि फिर गल जाते हैं अच्छे से, फिर आलू का स्वाद इतना अच्छे से नहीं लगता जब तक हम आलू को अपने आप से नहीं फोड़ें। तो कुछ आलू कुछ फोड़ दे, कुछ आलू को तो मैं मैश कर देती हूँ और कुछ आलू ऐसे ही एजिटिक ऐसे ही रहते हैं। तो सब्जी गई है यहाँ पे छुक। अब मैं इसको जो है यहाँ पर, क्योंकि कोई भी चीज़ हम बना रहे होते हैं ना तो सारा का सारा सामान फैल जाता है। जहाँ मसालदानी है जिसमें हमने सब्जियाँ वगैरह धोई हैं, कुछ भी ना करते हुए ना तो फिर भी रसोई फैल ही जाती है। कितना भी मतलब थोड़ा बहुत काम करो फैल तो सारी ही जाती है वो। तो अब सारे के सारे में फैला पड़ा है। और बस मैं सब सामान पहले समेट देती हूँ क्योंकि इन सब सामानों में काम करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जगह कम होती है और जगह कम होती है तो कहाँ पे क्या रखें, तो ये परेशानी रहती रहती है। तो इसलिए कोई भी काम करने के बाद तुरंत वहाँ से सामान उठाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो इसी तरीके से यहाँ पर कर दिया है सारा सामान उठा के कर दिया अलग अलग, और यहाँ पर स्पेस बना दिया है कि मैं आराम से यहाँ पे रोटी बना सकूँ। तो आटा मैंने गूंद के रख दिया था डिब्बे में, मैं गूंद के डिब्बे में रख देती हूँ कि जब फुर्सत से ही जब हाँ, शाम के मतलब शाम से मतलब ये है कि खाना बनाने से पहले मैं सबसे पहले आटा ही गूंद के लगा देती हूँ कि जिससे वो अच्छे से वो हो जाए और रोटियाँ उसकी बहुत अच्छी से बनती हैं। अब तुरंत गूंदो आटा और तुरंत उसकी रोटी बनाओ तो इतनी अच्छी नहीं बनती है। तो कुकर में आ गई है सीटी, तो दो सीटी लगाऊँगी इसमें, तीन भी लगा सकते हैं, इसमें कोई ज़रूरी नहीं है।
क्योंकि आलू अच्छे से गलने चाहिए। बस थोड़ा ये होता है ना कि हम लोग खटाई डाल देते हैं तो आलू ज़रा से देर में पकते हैं। तो मैंने कहा चलो एक सीटी इसमें लगा दूँगी और वहाँ बनाने लगती हूँ मैं रोटी, क्योंकि अब चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो मेरा रूटीन ऐसे ही रहता है। खाना बनाने के लिए ये नहीं कि मैं एक बार आ गई हूँ तो मुझे अब अब सब्ज़ी बनानी है तो उसके बाद फिर गप्पे सप्पे मारने हैं, उसके बाद फिर रोटी बनानी है और बीच में फिर खाना फिर दोबारा गर्म करना है, तो ये मुझे अच्छा नहीं लगता। आ, करते हैं बहुत से लोग, लेकिन मैं नहीं करती हूँ। मैं तो खाना बनाने आती हूँ तो खाना बना के मतलब पंद्रह लगे, बीस मिनट, आधा लगे, कुछ भी घंटा लगे मुझे, तो मैं एक साथ ही करके बाहर निकलती हूँ, चाहे दिन में हो, चाहे शाम में हो, चाहे रात में हो, तो यही रहता है। तो बन रही हैं मेरी रोटियाँ, तो आ जाइए आप लोग भी गर्मा गर्म रोटी खाने के लिए और दही वाले आलू की सब्ज़ी खाने के लिए। तो फ्रेंड्स बताना आपको कि कैसा मेरा नाइट का रूटीन रहता है, और सभी का ही ऐसा ही रहता होगा। सभी के बस ये है कि हाँ फैमिली मेम्बर के हिसाब से थोड़ा सा काम घट और बढ़ जाता है। तो जिसके घर में ज़्यादा लोग होते हैं तो थोड़ा सा हमें ज़्यादा लगता है, और जिसके कम होते हैं तो थोड़ा सा कम लगता है, लेकिन रूटीन तो वही रहता है ना, वही खाना, वही सब्ज़ी बनानी है, वही रोटी बनानी है। और फैमिली की डिमांड के अकॉर्डिंग भी रहता है कि हाँ भाई ये चीज़ भी बनानी है, तो बस यही सब चीज़ें होती हैं। और जैसे आजकल जब मूली चल रही है तो मूली की भुजी वगैरह हो, मेथी की भुजी वगैरह हो, ये तो मैं ज़्यादा मात्रा में बनाती बनाती हूँ, क्योंकि ये सब्जियाँ रोज़ नहीं बनती हैं। अच्छा थोड़ा सा बना के फिर कोई फ़ायदा नहीं है। इधर कर दिए मैंने गैस बंद, तो थोड़ा ज़्यादा बना के ये होता है कि जैसे हमने अब ये सब्ज़ी बनाई है तो उसके साथ कोई सूखी सब्ज़ी वगैरह हो तो जो है अच्छे से मतलब टेस्ट आता है। और यहाँ बन रही हैं रोटियाँ, यहाँ सब्ज़ी हो गई है तैयार। तो फटाफट करती हूँ सर्व, क्योंकि मेरे फ्रेंड्स भी बोर नहीं होने चाहिए। और ये देखिए कैसे गर्मा गर्म फुलके सिक रहे हैं। तो क्योंकि बोर होने का भी तो सबसे बड़ा ये रहता है ना कि अगर बोर हो जाएंगे तो फिर मेरा वीडियो क्यों देखेंगे <laughs> और फिर मुझे कैसे सपोर्ट मिलेगा। तो प्लीज़ मेरा सभी से अनुरोध रहता है कि वीडियो को जब भी हमें समय मिले, ऐसा नहीं है कि हाँ वीडियो आया है और उसे आके फटाफट से देखना है, ऐसा नहीं है। जब भी आप लोगों को समय मिलता है तो प्लीज़ मेरा वीडियो देखिएगा और सपोर्ट कीजिएगा। बस यही आप लोगों से मेरी हमेशा एक रिक्वेस्ट रहती है। तो ठंड बढ़ रही है तो इसलिए कैप वगैरह, क्योंकि मुझे ना कानों में भी प्रॉब्लम होती है, जैसे हवा वगैरह लगती है तो कानों में हवा जाती है और मेरे से मेरे कान वगैरह चीसने लगते हैं। फिर पता नहीं आप उम्र के हिसाब से है, लेकिन है काफ़ी टाइम से रहता है मुझे ये। तो अब बाहर निकलना है, अगर कानों में हवा लग गई तो मेरे कान चीसने शुरू हो जाते हैं। और सिर का दर्द तो खैर है ही मेरे साथ पैदाइशी <laughs> और यहाँ कंप्लीट हो गया है रोटियों का काम और ये मेरी लास्ट रोटी बन रही है। अब ये सारा का सारा फिर ये रख दिया है मैंने पॉलीथिन का डिब्बा, इसको साफ़ करके रख देती हूँ ऊपर, क्योंकि आटा हुआ लगा रहता है तो फिर कुछ ना कुछ आने का उनके साथ, क्योंकि हम कोई ना कोई चीज़ लगी होगी तो उसे खाने के लिए भी कोई ना कोई आएगा। तो इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि भाई हाँ ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए आ, क्योंकि जम्स कहीं भी कहीं से भी किसी रूप में भी पहुँच सकते हैं तो अपनी तरफ़ से सारा ही कुछ करना चाहिए। बस रोटियाँ हो गई हैं तैयार, यहाँ पर भी सारा साफ़ कर दूँगी और उसके बाद लगाती हूँ बच्चों के लिए खाना और बेटे के लिए खाना लगाती हूँ मतलब। और बस ये थोड़ा सा आटा बच गया, ये काम आ जाएगा, सुबह के टाइम काम आ जाएगा या फिर जो है दिन में खाने के में काम आ जाता है, क्योंकि थोड़ा सा आटा मेरे से गुंदी जाता है फालतू। ये रहता है ना कि कोई अचानक आ गया तो फिर दोबारा से करना वो बड़ा अजीब सा लगता है। तो यहाँ सब्ज़ी हो गई है तैयार तो मैं थोड़े से आलू इसमें मैश कर देती हूँ, जिससे सब्ज़ी का जो रस, रेसा है वो गाढ़ा गाढ़ा हो जाए। और कुछ आलू खड़े खड़े ही रहने देती हूँ, क्योंकि उनको फोड़ के खाने में बहुत मज़ा आता है। आलू बहुत ही फ़र्स्ट क्लास मतलब गले थे और सब्ज़ी देखने में भी बहुत अच्छी लग रही थी। और हम लोगों ने इतनी सब्ज़ी बनाई थी कि रात में ही ख़त्म हो जाए। तो मैं लगा के दे रही थी बेटे को खाना, क्योंकि उसको भी आलू की सब्ज़ी पसंद है। मैं तो अपनी शुगर की वजह से कम ही बनाती हूँ आलू की सब्ज़ी, किसी में डाल दिया, नहीं डाल दिया, नहीं तो आजकल तो भगवान की दुआ से सब कुछ सही चल रहा है और अभी कोई इस तरीके की कोई <laughs> शिकायत भी नहीं आई है। तो मैंने कहा चलो आज खा लेते हैं आलू की सब्ज़ी, क्योंकि हम लोग बहुत ही कम खाते हैं डायरेक्ट आलू की सब्ज़ी। किसी ना किसी चीज़ में आलू डल गया तो सोचते हैं बहुत है, तो लगा लेती हूँ बच्चे की रोटी में घी, क्योंकि वो उसको तो बिना घी लगाए रोटी खाई नहीं जाती। मैं मैं घी लगा के नहीं खाती हूँ रोटी, और मैं दाल वगैरह में डला हुआ हो तो मुझे बहुत टेस्टी लगता है। और बेटे को शौक़ है तो जब तक है तब तक भाई दूध आ रहा है, ये है, तब तक घी भी बन रहा है। तो ये देखिए अब की बार ऐसी रहा कि दूध वगैरह भी कम हुआ तो अब की बार लग रहा है कि भाई बाहर से ख़रीदना ही पड़ेगा, नहीं तो ये घर का घी मेरा चल जाता है बेटे के लिए, तो मुझे इसको चलाना होता है। और ये है मेथी की सब्ज़ी, ये देखिए ये मेरी फ्रेंड लेकर आई थी आज, कहने लगी मैंने मेथी की चटनी बनाई है तो खाएगी, तो मैं बनाती मैं भी हूँ, लेकिन अभी उसने बनाई है तो भी चल जाएगा, जब मैं बनाऊँगी तो आपके साथ शेयर करूँगी। तो आज ये प्लीज़ सभी लोग खाना खा लीजिए। तो कैसा लगा आपका मेरा, आपका आज का मेरा वीडियो आपको बताइएगा ज़रूर। कोई भी कमी बेसी होती है तो प्लीज़ बताइएगा, क्योंकि सुधार ज़रूरी होता है हर कमी का। तो प्लीज़ जो लोग नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो पुराने लोग हैं वो सपोर्ट करें, देखें और जो भी कमी बेसी होती है उसको बताएँ, तभी सभी कमियां दूर हो पाएंगी। मैं हर वीडियो में यही कहती हूँ। तो इसी के साथ करते हैं ओके बाय, गुड नाइट, मिलते हैं कल एक नए ब्लॉग के साथ। Okay bye bye.